हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आप सबके अपने चैनल Jyoti making में। मैं ज्योति आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो दोस्तों, आज मैं आप सभी को पनीर की मज़ेदार सी सब्ज़ी बनाना बताऊंगी। तो चलिए मैं शुरू करती हूँ ये सब्ज़ी बनाना। यहाँ मैं ली हूँ पनीर। पनीर को मैं इस तरह से पीस में काट ली हूँ। आप अपने चॉइस के हिसाब से इसे पीस में कटिंग कर सकते हैं, छोटा या बड़ा। मैं इस टाइप का पीस कटिंग की हूँ। यहाँ ली हूँ मैं प्याज, टमाटर, अदरक और लहसुन। तो इससे मैं बनाना स्टार्टिंग करती हूँ। तो सबसे पहले क्या करना है, प्याज को और टमाटर, अदरक, लहसुन को पीस कर तैयार कर लेना है। तो पहले मैं इसे पीस कर तैयार कर लेती हूँ। यहाँ मैं ली हूँ एक मिक्सी जार और इसमें मैं डाल देती हूँ ये इस प्याज को। तो ये मैं सारे प्याज को इसमें डाल दी हूँ और ये मैं ली हूँ लहसुन और अदरक। ये लहसुन और अदरक को भी मैं इसमें डालकर पीस लेती हूँ। पहले मैं इसे पेस्ट बनाकर तैयार कर लेती हूँ, उसके बाद मैं बनाना स्टार्टिंग करूँगी। प्याज, अदरक और लहसुन को भी पीस कर तैयार कर ली हूँ और इसमें टमाटर को पीस कर मैं तैयार कर ली हूँ। उसके बाद मैं यहाँ ली हूँ कुछ खड़े मसाले, दो तेज़पत्ता, चार लौंग, चार काली मिर्च, दो इलायची, इलायची, जीरा, दालचीनी और ये गरम मसाला में जो पड़ता है ये छाले वो बन ली हूँ। तो ये सारे मैं तो ये मैं सारे खड़े मसाले एक कटोरा और इसमें मैं डालती हूँ सबसे पहले एक चम्मच धनिया का पाउडर, एक चम्मच मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर और इसमें मैं ये डाल रही हूँ किचन क्वीन मसाला।
मैं यहाँ ली हूँ ली।
इससे सब्जी में बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। तो एक चम्मच यहाँ मैं किचन क्वीन मसाला डाल रही हूँ। अब मैं इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एक घोल बनाकर तैयार कर लेती हूँ। ये मैं सारे मसाले को यहाँ घोल बनाकर तैयार कर ली हूँ। अब मैं सब्जी बनाना स्टार्टिंग करती हूँ।
यहाँ मैं ली हूँ एक कढ़ाई और इसमें डाली हूँ सरसों का तेल। अब मैं इसमें पनीर को पहले फ्राई कर लेती हूँ। तो यहाँ चम्मच से मैं पनीर को डाल रही हूँ क्योंकि पनीर के नीचे जो है पानी रहता है, तो इसलिए कढ़ाई में डालने से वह तेल उड़ने लगता है। तो इसलिए मैं चम्मच की सहायता से पनीर को कढ़ाई में डाल दी हूँ और इसे हल्का सुनहरा होने तक मैं इसे फ्राई कर लेती हूँ।
आप कच्चे पनीर से भी सब्ज़ी बना सकते हैं, बट फ्राई करके जो पनीर का सब्ज़ी बनाया जाता है वो काफ़ी ही स्वादिष्ट लगता है, इसलिए मैं पनीर को फ्राई करके बना रही हूँ। यहाँ मैं जो पनीर फ्राई नहीं हुआ है उसे साइड में ऐसे घुमा फिरा कर मैं चारों साइड से सुनहरा होने तक फ्राई कर ली हूँ। अब मैं एक कटोरे में ली हूँ पानी और इसमें ये पनीर को निकाल के रख लेती हूँ। सारे पनीर को मैं यहाँ कटोरे में निकाल ली हूँ और उसके बाद मैं उसी तेल में जो मैं खड़े मसाले ली थी, ये सारे खड़े मसाले मैं इसमें डाल दी हूँ।
क्योंकि मैं वो नहीं दिखा पाई क्योंकि मोबाइल हैंग कर चुका था, तो इसलिए मैं नहीं दिखा पाई। तो ये सारे खड़े मसाले को मैं इसमें डाल दी हूँ और ये खड़े मसाले जो है पक चुके थे। उसके बाद मैं अदरक, लहसुन और प्याज का पेस्ट इसमें डाल दी हूँ और दो मिनट तक इसे मैं पका ली हूँ। उसके बाद इसमें डालना है ये मसाले वाला घोल और इसे डालकर अच्छी तरह से मिला लेती हूँ। फिर पुनः मैं दो मिनट तक इसे ऐसे ही पका लेती हूँ चलाते हुए। तो ये सारे पक चुके हैं। तो अब मैं इसमें डालती हूँ टमाटर का पेस्ट और इसे डालकर अच्छी तरह से मिला देना है। और उसके बाद डालना है इसमें स्वाद के मुताबिक नमक और नमक डालकर मैं इसे अच्छी तरह से इसे मिला देती हूँ। और मिलाने के बाद मैं इसे ढक देती हूँ और ढकने के बाद पाँच मिनट तक इसे ऐसे ही पकने देती हूँ। तो ये पाँच मिनट हो चुका है, इसे मैं ढककर पाँच मिनट के लिए पका ली हूँ। तो अब मैं इसमें डालती हूँ ये पनीर। तो पनीर को मैं पानी नहीं डालना है। अब मैं इसे पनीर चम्मच से इसमें डाल देती हूँ और इसे अच्छी तरह से मिलाकर फिर से पुनः मैं इसे पाँच मिनट के लिए पका लेती हूँ, जिससे कि ये सारे मसाले जो हैं वो पनीर में अच्छी तरह से चले जाए और काफ़ी ही स्वादिष्ट लगे। तो इसे मैं ढक कर पाँच मिनट के लिए इसे ऐसे ही पकने देती हूँ।
और ये देखिए, ये पाँच मिनट के बाद का नज़ारा मैं दिखा रही हूँ। बहुत ही अच्छी इससे खुशबू आना स्टार्टिंग हो चुका है। इसे मैं दो मिनट के लिए और ढक दी थी, ये अच्छी तरह से पानी नहीं सूखा था। और ये देखिए, अच्छी तरह से ये पानी सूख चुका है, ऊपर से तेल आना स्टार्टिंग हो चुका है, यानी सारे मसाले और पनीर जो है अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। तो अब इसमें डालना है लास्ट में एक चम्मच चीनी। चीनी डालने से क्या होता है, पनीर की सब्ज़ी बहुत ही स्वादिष्ट लगती है और बहुत ही स्वादिष्ट से ये सब्ज़ी बनकर तैयार हो चुका है। यदि आप लंच में ले जाना चाहते हैं, कहीं सफ़र में ये सब्ज़ी ले जाना चाहते हैं, तो ये परफेक्टली सब्ज़ी बनकर तैयार हो चुका है। नहीं तो आप ऐसे ढीला भी कर सकते हैं, नहीं तो आप ऐसे भी इसे खा सकते हैं। तो ये पनीर वाला जो पानी था इसे डालकर आप इसे ढीला कर सकते हैं, नहीं तो आप ऐसे भी खा सकते हैं। बहुत ही परफेक्टली लगती है ये सब्ज़ी सफ़र के लिए। तो यहाँ मैं घर के लिए बना रही हूँ, इसलिए मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल दी हूँ पनीर वाला, और परफेक्टली ये दो मिनट तक और मैं इसे अच्छी तरह से उबाल दी हूँ और ये सब्ज़ी बन चुका है और बहुत ही अच्छी खुशबू आना स्टार्टिंग हो चुका है। यदि आपके पास धनिया की पत्ती हो तो इसमें आप डाल सकते हैं। और यहाँ मैं अब करती हूँ सर्व। सब्ज़ी बनकर तैयार हो चुका है। दोस्तों, यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। यदि आप पहली बार देख रहे हैं, कोई नए हैं चैनल पर, तो सब्सक्राइब कर दीजिए और ऑल नोटिफिकेशन दबाइए, जिससे मैं कोई भी वीडियो डालूं तो सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।